मौट जब सर्पेर होती है जितकी की की पत्तम समझ में होती है आपके सोड़े का क्यारट मारे क्यारेक्टरों खराब नहीं कर सकता क्या अजय भी बनेंगे पैन इलिया स्टार अगले वीज कहा का रुख लेगी भोला की टीम कौन सी फिल्म बनेगी अजय की इस फिल्म का प्लस पॉइंट हेलो दोस्तो मैं नितिन आपका स्वागत करता हूँ बॉलिक रैड स्टूडियोज में जल्द ही अजय देवगन की एक के बाद एक दमदार फिल्मे आने वाली है जिसमें सिंगम 3, गोलमाल 5 और पैन इंडिया फिल्म मैदान भी शामिल है ऐसे में जहां हर जगए अजय देवगन की फिल्म मैदान से लोगों को काफी उमीदे हैं की फिल्म काफी ब्लॉक्बस्टर हिट जाएगी वहीं एक्टर की आने वाली एक रीमेक फिल्म भोला जो तमिल फिल्म कैथी का रीमेक है भी एक पैन इंडिया फिल्म होगी फिल्म को अलग-अलग कई भाशाओं में रिलीज किया जाएगा ऐसे में हम सभी को पता है कि ओरिजिनल फिल्म कै थी कितनी बड़ी सूपर ही रही और फिल्म को इंटरनेशनल लेवल पर भी काफी पसंद किया गया था और जल्द ही फिल्म की रशिया में स्क्रीनिंग भी होने वाली थी लेकिन अब वहां के माहौल में लग नहीं रहा कि फि कमाई कर चुके हैं और आने वाली उनके फिल्म मैदान से भी हर भाषा के लोगों में उनका एक अलगी फैन बेस बनने वाला है ऐसे में इस फिल्म को पैन लेवल पर रिलेस करना मतलब अजय इस बार फिल्म में कुछ बदलाव करके दिखाने वाले हैं योग कि खबरो की म तोड़ती है अजय की रिमेक फिल्म साथ ही फिल्म की शूटिंग भी शुरू हो गई है और फिल्म के एक्शन सीन खार घर में शूट हो रहे हैं वहीं फिल्म का अगला सिड्यूल नेक्स्ट विक मड आइलेंड में होगा जहां फिल्म के लिए एक पुलिस कमिशनर ओफिस बिल्ड किया गया है और वहीं फिल्म का अगला शूट होगा ऐसे में इस बार फिल्म को लोकेश कनंगराज डारेक्ट कर रहे हैं और फिल्म में अजय देवगन के साथ तबू लीड रोल में नज़र आएंगी इसी के साथ मैं लेता हूँ आपसे अलविधा फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ यहीं इसी चैनल पर तब तक के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना पिल्कुल न भूलें और बताते जाएं कि आपको क्या लगता है कि अजय देवगन हर जगह अपना जलवा दिखा पाएंगे धन्यवाद